स्योहारा के मोहला मिलकियान में भाकियू की बैठक आयोजित हुई जिसमें सदस्यता अभियान चलाया गया सैकडो लोगों ने भाकियू की सदस्यता ग्रहन की बता दें कि जमाल एहमद के आवास पर बैठक आयोजित हुई किसान नेता गजेंद्र सिंह ने कहा भाकियू किसी राजनीती पार्टी का समर्थन नहीं करता भाकियू अपनी लड़ाई गांधी जी के उसुलों पर चल कर लड़ने का काम करता है भाकियू किसानों की लड़ाई लड़ता है हमारे यहां मजहब या जाती देखकर सदस्यों को नहीं जोडा जाता भाकियू हर एक कार्य करता सिर्फ और सिर्फ किसान है और यह संगठन किसानों का संगठन है इस मौके पर जावेद शम्स, मुहम्मद नौमान उर्फ राजा, अच्छन सिद्धिकी, रामचरन सिंह, गजराम सिंह, अलोक कुमार चौधरी, चिरंजी सिंह यादव, नपेंद्र राणा, अजीम खान, प्रीतम सिंह, आदिकिसान मौझूद रहे स्योहारा से नजम सिद्धिकी की रिपोर्ट होने चाहिए, और समाज को बढ़ाने का होना चीए, जई है, अभी जातियों की बाद भी चल लएथी, मजब की बाद चल लेती, मजब जाती बहुत छोटी दीज उती है, समाज बहुत बड़ा सिस्टम होता है, समाज का, समाज में सम लोग आ जाते है, समाज एक समुन्दर है, और ऐसे ही संगठन, पार्टी बहुत छोटी चीज है, कोई सिवी पार्टी हो, पार्टी एक सिवीत होती है, लेकिन संगठन बहुत बड़ा है, पूरे देश में नहीं, बहातर देशों में आपका संगठन चल लिया, आज बिदेश में लोग आपके ते हैं, तो है, तो है होस लोपी ज़रूरत, अगर हमारे होस ले उडान की तरफ है, तो कोई चीज हमें पिछे नहीं रोख सकती, बगेर प्रंकों के भी उड़ सकते हैं, लेकिन हमें बरगलाने का काम करते हैं पार्टी हाग्ई, जब किसान की बात आती है, मजदूर की बात आती है, त साथ हम यह कर देंगे कि साम के दियों हम यह कर देंगे लेकिन करता कोई है